हिमाचल का बहुत बुरा हाल है दोस्तों, बहुत बुरा हाल। सही सुना आपने। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और स्वागत है आप सभी का हमारी एक नई वीडियो में। तो गाइस ये देखो आप, मणिकर्ण गुरुद्वारे का इतना बुरा हाल हुआ है, पानी पानी चारों तरफ भर भर गया है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे बारिश हो रही है और चारों तरफ को बहुत बुरा हाल है। तो प्लीज़ अभी आप मत ही आओ, ना ही आप शिमला आओ, ना ही आप मनाली आओ। ये चंडीगढ़ मनाली हाईवे का हाल है, देखो हर जगह पानी पानी भर गया है और इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है यहाँ पे कि बारिश से हर जगह नुकसान हो रहा है, चाहे वो शिमला हो, चाहे वो सोलन हो, चाहे वो सिरमौर हो, चाहे वो मनाली हो, हर जगह बहुत बुरा हाल है। तो कल सिर्फ एक घंटे के लिए मौसम साफ़ हुआ था, एक घंटे के लिए। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि भाई अभी आप अगर सोच रहे हो आने की तो बिल्कुल मत आओ। यहाँ पे रेड अलर्ट जारी किया गया है, लगातार सात तारीख से यहाँ पे बारिश हो रही है, आज दस तारीख हो चुकी है। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा पानी पानी हो चुका है, सारी सड़कें बंद हो चुकी है और पत्थर गिर रहे हैं। तो प्लीज़ अगर बहुत ज़रूरी है तभी घर से बाहर निकले, अदरवाइज़ घर से बाहर ना निकले। और बात करूँ मैं यहाँ के मौसम की, तो मौसम इतना ज़्यादा ठंडा हो चुका है गाइस, बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, लैंडस्लाइड हर जगह हो रही है, रोड चारों साइड को बंद हो चुके हैं। अभी आठ सौ से ज़्यादा सड़कें बंद है पूरे हिमाचल में। हिमाचल सरकार हर तरह की कोशिश कर रही है। अगर आप लोग शिमला में कहीं फंस जाते हो तो प्लीज़ अपनी वीडियो को हमारे साथ शेयर करें ताकि हम आप लोगों की मदद कर सकें और आप लोगों की जो वीडियो है वो हिमाचल सरकार तक पहुंचा सके, ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके। यहाँ पे बहुत से टूरिस्ट फंस गए हैं जो अब वापस घर जाना चाहते थे तो घर नहीं जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे सारे रोड बंद हो चुके हैं। चाहे मनाली की बात करूँ, चाहे शिमला नेशनल कालका हाईवे की बात करूँ मैं, तो अभी बारह तारीख तक तो बिल्कुल भी ना सोचो, बारह जुलाई तक आप आने की बिल्कुल भी ना सोचें। जैसे ही मौसम साफ़ होगा हम आपको अपडेट करेंगे, तभी अपना प्लान बनाना, अदरवाइज़ अपना प्लान बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। आप दो महीने अपने घरों में रहो, अपने घरों में सुरक्षित रहो, क्योंकि गाइज़ जान है तो जहान है, अगर जान नहीं होगी तो हम घूम कैसे पाएंगे। तो प्लीज़ मैं अपनी वीडियो में यही बोलता हूँ कि अभी मत आओ, बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल, चाहे शिमला हो चाहे मनाली हो। मंडी में बहुत बुरा हाल हो, घर बह गए हैं, स्कूल टूट गए हैं, दुकानें टूट गई हैं, पुल टूट गए हैं, सड़कें टूट गई हैं, भाई बहुत बुरा हाल है। ऐसा हाल हो रहा है जैसे केदारनाथ में हुआ था दो हज़ार तेरह में। कहा जा रहा है सारी न्यूज़ों में सब लोग ऐसे कह रहे, बोल रहे हैं कि ऐसा हाल, इतना पानी, इतनी बाढ़ केदारनाथ में आई थी दो हज़ार तेरह में, जैसा हाल है हिमाचल का हो रहा है। अगर पाप बढ़ेगा गाइस तो ज़रूर कुछ ना कुछ कुदरत का कहर तो होगा ही होगा। तो प्लीज़ जितना ज़्यादा हो सके अच्छे काम करें, अच्छे कर्म करें और भगवान को याद करें, क्योंकि भगवान है तभी हम हैं। अगर भगवान ने अपना रौद्र रूप दिखा दिया ना गाइस तो बहुत कुछ भी नहीं बचेगा। तो प्लीज़ सब लोग दुआ करो कि भगवान ये बारिश अब बंद हो जाए और पूरे हिमाचल के लोगों को अच्छा सा जीवन जीने को मिले। बस मैं यही बोलूँगा।
क्योंकि आज मेरे पास बोलने की कोई शब्द नहीं है, क्योंकि इतना बुरा हाल हो रहा है गाइस। और शाम को हमारी लाइव वीडियो आती है, उसको ज़रूर देखना। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान।